वो Revised Tax Invoice की बात करता है Revised Tax Invoice बच्चे बोलेंगे मुझे कहीं सुना सुना लग रहा है Revised Tax Invoice कहीं सुना हुआ है क्या हमने Revised Tax Invoice की बात पहले की थी हाँ सर, Revised Tax Invoice तो कहीं सुना सुना लग रहा है सर मैं आपको बताता हूँ, आपको याद आएगा मैं liable हो गया under section number 22 and 24 registration लेने के लिए तो sir आपने बोला था जब liable हो जाओ तो 30 days में apply कर देना मैंने apply कर दिया within 30 days तो आपने बोला था sir एक बार अगर आपने 30 days में apply कर दिया और आपको registration certificate मिल गया बच्चे बोल रहा है sir registration में सुना हुआ है तो मैंने अगर 30 days में application दे दिया और मुझे registration certificate मिल गया तो registration certificate को यहां से valid कराया जाता है और sir आपने बोला था जिस दिन liable हो गए उस दिन से लेके जिस दिन आपको registration certificate मिला उसके बीच में आपने जो भी supply किया था उन supply के लिए आपको customer से GST collect करके government को देना है उसके लिए जिस दिन registration certificate मिला समझ लिजे registration certificate 1st of January को मिल गया आपको तो आपको within 1 month revised tax invoice issue करना है 1 month मतलब हो गया 1st of January से लेके 1st of February से 5th of February तर आपको revised tax invoice issue करना है बच्चे बताएंगे मुझे के यह point याद आ रहा है मैंने आपको बताया था इसके बार में ये सर ये point तो हमें याद है अब सुनिए यहाँ बताया गया है सर notwithstanding anything contained in 1 and 2 ये जो 1 and 2 में बोला है इसको भार में जाए डस्बिन में डाल दो ठीक है इन्होंने बोला अगर एक registered person है तो वो issue कर सकता है ये बाबा रेश्टेस चाप्टर में जो मैंने बोला था वो actually tax invoice के chapter से चुरा के बोला था ठीक है सर ये one month में revise tax invoice issue करना है आप मुझे एक बात बताईए मैंने इस दोरान जो supply किये थे ना वो supply मैंने इतने सारे supply किये थे कि मतलब सर समझ लीजिए हजारों supply किये थे सर अब हर एक supply के लिए सर revise tax invoice issue करू tax collect करू pay करू सर बड़ा tension का बात है सर हर एक sale के लिए और एक invoice issue करो सर जो unregistered person थे वो तो भाग गये सर वो तो मुझे tax देंगे नी जो registered person है उनको मैं phone करके बूल सकता हूँ ले तेरा tax invoice ले और GST पे कर और मैं government को पे करूँगा अरे unregistered person है समझ लीजे मैं अपनी दुकान में न ये powder, lipsticks वगएरा बेशता हूँ लोग आए, madams आई sir वगएरा आए उन लोग समान खरीदे कोई GST नहीं दूँगा तो sir इस case में क्या होता है आप revised tax invoice उनको इस्चू करोगे जिन से आपको GST मिलेगा तो sir मैं क्या revised tax invoice सबको दूँ तो government ने यहाँ पे बोला कि अगर जो आपने supply किया उसके लिए revised tax invoice इस्चू करना है तो government ने यहाँ पे एक बात बोली देखिए government ने बोला रमेश एक काम कर तो जब revised tax invoice इस्चू करता है न इन supplies को देख अगर यह supplies तो ने registered person को किया था या unregistered person को किया था मतलब यह क्या B2B supplies थी या B2C supplies थी ठीक है अगर तो ने B2B supply किया है तो जो registered person है उनसे tax collect करके government को पे कर सकता है तो जब revised tax invoice इस्चू करना है तो एक काम कर अगर registered person को चाहें interstate supply किया हो चाहें कोई registered person थे जो outside the state थे interstate supply किया हो उनसे तो तो GST collect कर सकता है तो एक काम कर उनको सबको individually revised tax invoice इस्चू कर दे उनसे GST collect करके government को पे कर दे यहाँ भी individually revised tax invoice issue कर दे जो भी sale क्या था हर एक sale के रिए उनको revised tax invoice दे उनसे GST collect कर और government को पे कर दे लेकिन रवेश एक बात बता अगर तुने इस दोरान किस दोरान? जब liable हुआ तब से लेके जब तक resistance certificate मिला अगर तुने sale कुछ unregistered logo को किया था वो लोग तो भाग गये sir अब उनको revised tax invoice दे के क्या होगा लेकिन मुझे GST तो पे करना है तो मैं क्या करता हूँ जब आप sale करते हो न तब ही आप थोड़ा extra collect कर लेते हो कि यह जो unregistered person यह तो भाग गये अब यह तो GST देंगे नहीं बाद में तो इनसे आप थोड़ा extra पहली collect करके रख लेते हो तो आप government यहाँ पर बोलता है कि अगर आपने जो supply क्या था वो आपने unregistered persons को किया था तो आप एक काम कीजिए हर एक वेक्ति को revise tax invoice देने की कोई ज़रौत नहीं है आप एक काम कीजिए अगर आपने जो sale क्या था वो unregistered वेक्ति लोग को था तो आप देखिए क्या आपने sale interstate किया है या क्या आपने sale interstate किया है intra है या inter है अगर आपने interstate supply किया था ना कोई बाद नहीं बस एक काम कीजिएगा सारे invoices जो आपने unregistered person को issue किये थे anyways उनको कोई credit हो अगरा तो चाहिए नहीं आप बस एक काम कीजिए यहाँ पे consolidated एक revised tax invoice बना लिजे एक revised tax invoice बना लिजे GST collect कर लिजे और government को फिकर लिजे सार GST collect तो होगा नहीं तो अब बस आपको एक consolidated revised tax invoice बनाना है और government को GST पे कर देना है क्या यह point clear हुआ क्या हम आगे बढ़ सकते हैं Rather than सार हर एक unregistered person को एक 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 invoice देना सार anyways unregistered person तो आपको GST देने वाले नहीं है ना उनको credit से ही है तो आपको उनसे तो कोई मतलब नहीं है आप बस एक consolidated revised tax invoice बना लीजे चाहें आपने 10 लोगों को बेचा हो चाहें 20 लोगों को बेचा हो कोई बात नहीं एक consolidated revised tax invoice बनाईए GST आपको anyways उनसे मिलेगा नहीं आप बस GST government को पे कर दीजेगा बस एक consolidated revised tax invoice बनाना है बच्चे बताएंगे मुझे क्या ये point clear है क्या हम आगे बढ़ सकते हैं individually क्यों paper waste करना है anyways वो लोग आपको GST देने वाले नहीं है तो individually एक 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 करके revised tax invoice देने की ज़रुत नहीं है बस एक जो भी interest rates अप्लाई किये थे during this period उनके लिए बस एक consolidated revised tax invoice बना लेना बच्चे बोलेंगे clear है चले आगे हाँ सर ये point clear है अब सुनिए अगर आपने इस दौरान किस दौरान सर इस time के दौरान अगर आपने interstate supply किया था to unregistered person सर interstate supply अगर unregistered person को किया था उनको भी क्या फाइदा होगा revised tax invoice देके उनको तो कोई credit होगे राच चाहिए नहीं तो आप एक काम किजे बस इस case में भी एक काम करिए consolidated revised tax invoice बना लीजे लेकिन बस इसको statewide बना लीजेगा हर एक state के लिए आप एक consolidated revised tax invoice बना लीजे पर every state अगर आपने इस दौरान पांच state में supply किये थे और unregistered person को जो भी supply किये थे उनके लिए interstate के लिए consolidated revised tax invoice बना लीजेगा ठीक है अब यहाँ पे एक छोटा सा star इन्हों ने डाला government ने डाला government ने बोला अगर आपने इस दौरान कोई supply किया था इस दौरान अगर आपने कोई supply किया था कौन से दौरान जब आप liable हो गए और जब आप रेसेंस अड़िएट मिल गया इस दौरान अगर आपने कोई supply किया था unregistered person को किया था तो आप consolidated revised tax invoice दे सकते हो हर एक state के लिए consolidated revised tax invoice दे दिले लेकिन अगर कोई एक value of supply more than 2.5 lakh है कोई एक value of supply कोई भी कोई भी value of supply अगर आपने एक supply किया था unregistered person को और उसका value more than 2.5 lakh है उसके लिए आप consolidated revised tax invoice मत दीजे उसके आप individually एक revised tax invoice दीजे और government जानना चाता है क्योंकि government आप से क्यों ये individual revised tax invoice का detail मांग रहा है क्यों government जानना चाता है कौन SI कंडेश्टर्ड person है दूसरे state का है जिसको आपने supply किया क्योंकि उस state को tax transfer करना पड़ेगा इसलिए government बोल रहा है अगर more than 2.5 lakh है उसके लिए आप individual revised tax invoice दीजे मुझे बच्चे बताएंगे क्या ये point clear है क्या हम आगे बढ़ सकते हैं बच्चो एक काम करो पटापट लिख लो इसे अगर जो बच्चे लिखना चाते हैं लिख लो एनिवेज मैं notes तो upload करी रहा हूँ फिर भी एक मिनिट का time देता हूँ देखिए इसको लिख रहे हो तो लिख लो और इसके बाद आगे बढ़ेंगे मैं वीडियो पॉस्ट कर रहा हूँ देख लीजे बच्चे बोल रहे हैं done है sir done है चलिए question पूछ लेता हूँ आप बताई ही मुझे number one आप बताऊगे revised tax invoice देना है एक consolidated revised tax invoice में जा सकता है number one मैंने number one supply किया है to ram supplies to ठीक है ram a registered person value of supply मैं लिखता हूँ यहाँ पे 500 उपीस sir supplies किसको किये और registered person understood value of supply 500 मेरा question आप से यह है क्या revised tax invoice देना है या consolidated revised tax invoice देना है बताईए बोल बेटा बोल revised tax invoice या consolidated revised tax invoice sir normal सा case है registered person है value अगर देखिये मत revised tax invoice दे दीजिए ठीक है चलिए उसके बाद मैं second question पूछा हूँ मैं question लिख लेता हूँ 5-6 question आप लोग answer करते रहिए ठीक है शाम को supply किया शाम एक registered person है और 3 lakh रुपीज का supply किया नमबर 3 sir शाम को मोहन को supply किया ठीक है sir मोहन और मोहन एक unregistered person है और value of supply इंट्रा है या इंट्र है वो तो बता जिए एक काम करते हैं इंट्र या इंट्रा यहां तो अल्रीडी आपको पता है sir इंट्रा हो चाहें इंट्र हो ठीक है यहां आपने unregistered person को supply किया है 50,000 का supply है यह इंट्रा state supply है नमबर 4 sir राधा को supply किया है राधा एक unregistered person है और sir 50,000 का supply है इंट्रा state supply है ठीक है sir 5th में आपने लक्षमन को supply किया है लक्षमन unregistered person है 3,000,000 का supply है इंट्रा state supply है 6th आपने रोहन को supply किया है रोहन एक unregistered person है 3,000,000 का supply किया है और interstate supply किया है अब बच्चे मुझे बताएंगे किसमे consolidate revised tax invoice लगेगा और किसमे normal revised tax invoice लगेगा फटापट बता दीजे चलिए 30 seconds का time है answer बताएंगे आप लोग बोल बेटा बोल चल्दी चल्दी करिये चल्दी चल्दी सर पहला बाद तो registered person registered person revised tax invoice देना पड़ेगा consolidation possible नहीं है अब unregistered person interest rate अगर है तो consolidated दे सकता हूँ तो consolidated revised tax invoice दे सकते है सर unregistered person interest rate कोई भी value है value से कोई मतलब नहीं intra के case में consolidated revised tax invoice दे सकते हैं ठीक है और यहाँ पे unregistered person 50,000 interest rate सर interest rate के case में भी आपने बताया था interest rate के case में भी कोई issue नहीं है consolidated revised tax invoice दे सकते हैं बस अगर value more than 2.5 lakh है तो consolidation नहीं दे सकते हैं एक single revised tax invoice देना पड़ेगा ठीक है इसको आप consolidate नहीं कर सकते हो इसको आप अलग से revised tax invoice दोगे ठीक है सर तो एक बात बताईए सर interest rate लेकिन यहाँ more than 2.5 lakh है तो revised tax invoice देना पड़ेगा यहाँ consolidated revised tax invoice इसू करोगे तो भी चल जाएगा बच्चे बताएंगे मुझे क्या यह point clear है क्या हम आगे बढ़ सकते हैं बच्चे बूल रहे हैं सर clear है revised tax invoice revised tax invoice consolidated revised tax invoice consolidated consolidated clear है yes sir बच्चे बूल रहे है clear है sir close कर दीजे इस discussion को